प्रिय बच्चों, सुप्रभात। आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित रहें, यही मेरी परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना है। आज हम हिंदी लोकवाणी पाठ्यपुस्तक में से ऐसा भी होता है, इस हाइकू विधा का अध्यापन अध्ययन करेंगे। कवि है अभिषेक जैन। कवि परिचय। अभिषेक जैन जी ने कविता, कहानी, निबंध आदि विविध विधाओं में लेखन किया है। अनुभवों पर आधारित आपकी रचनाएँ विविध पत्र पत्रिकाओं में नियमित छपती रहती है। पद्य संबंधी हाइकू मूलतः जापान की लोकप्रिय विधा है। विधा मतलब रचना। इसे विश्व की सबसे छोटी कविता कहा जाता है। पाँचवें दशक से हिंदी साहित्य ने खुले मन से हाइकू को स्वीकार किया है। हाइकू कविता पाँच धन सात धन पाँच इस तरह सत्रह वर्ण के ढांचे में लिखी जाती है। प्रस्तुत विभिन्न हाइकुओं के माध्यम से कवि ने गरीबी, थकान, वृक्षों के कटने के दुष्परिणाम, अनावश्यक अहम, वृद्धाश्रम के दर्द, संस्कारों के अभाव आदि विविध विषयों पर प्रकाश डाला है। बच्चों, सबसे पहले दी गई कविता की पंक्तियों का पठन करेंगे और उसके उपरांत इनका अर्थ समझेंगे। गरजे मेघ सहम कर कापी कच्ची दीवार, रवि चढ़ाए निर्मल किरणों से धरा को अर्घ्य। आके पसरी थकी हारी किरण धरा की गोद, खुली आँखों ने जीवन भर देखे बंद सपने। कटते तरु उजड़ा आशियाना रोए पखेरु, बच्चे पतंग माँ बाप थामे डोर छूते गगन। तन माटी का फिर कैसा गुमान कद काठी का, उड़ा पखेरु देखता रह गया ठगासा तरु। डाकिया चला बांटने सुख दुख भर के झोला, मैया की आई वृद्धाश्रम से चिट्ठी कैसे हो बेटा। हो गई चोरी संस्कारों की तिजोरी लुट गया मैं। बच्चों, कविता की पंक्तियों का अर्थ समझते हैं, ध्यान दीजिए। गरजे मेघ सहम कर कांपी कच्ची दीवार। कवि कहते हैं कि बरसात के मौसम में बादल गरजते हैं। मेघ मतलब बादल, गरजना मतलब बादलों का गड़गड़ाना। मूसलाधार बारिश होती है। बादलों की गड़गड़ाहट से मिट्टी से बनी कच्ची दीवारें हिलने लगती है। मानो ऐसे लगता है जैसे कोई सबल व्यक्ति किसी निर्बल असहाय व्यक्ति पर क्रोध दिखा रहा हो। संकटों के बादल गरजने पर कच्ची दीवार रूपी असमर्थ मनुष्य सहम कर कांप जाता है। सहमना मतलब डरना। कवि ने यहाँ पर समाज के उच्च वर्ग द्वारा मतलब अमीरों द्वारा गरीब वर्ग पर किए जाने वाले अत्याचार और शोषण पर प्रकाश डाला है। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं, रवि चढ़ाए निर्मल किरणों से धरा को अर्घ्य। रवि मतलब सूरज। कवि कहते हैं कि सूर्योदय का दृश्य बहुत सुंदर होता है। सूर्य की निर्मल स्वच्छ किरणें जब धरती पर फैलती हैं तो ऐसे लगता है जैसे इन किरणों से धरती माता को अर्घ्य चढ़ा रहा हो, मतलब किरणें धरती माता के चरणों में अर्पित कर रहा हो। कवि ने यहाँ सूर्य का मानवीकरण किया है और कहा है कि समाज में सूर्य की तरह परोपकारी प्रवृत्ति के लोग होते हैं जो समाज के असहाय लोगों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं, आके पसरी थकी हारी किरण धरा की गोद। मतलब सूर्य अपनी किरणों से संपूर्ण जगत को प्रकाश देता है। उसका यह कार्य सदियों से चला आ रहा है। कवि कहते हैं कि ऐसा लगता है जैसे सूर्य के पास से धरती तक पहुँचते पहुँचते किरण थक गई है। धरा मतलब धरती, और वह थकी हारी किरण धरती माता की गोद में पसर गई है। पसरना मतलब हाथ पैर फैलाना। साथ ही कवि ने इस बात पर भी प्रकाश डाला है कि गरीब मजदूर जो देश के विकास की किरण है, वे दिन भर कड़ी मेहनत करते हैं और थकान से चूर इन मजदूरों को धरती के आंचल में चैन की नींद आती है। उन्हें किसी प्रकार की सुख सुविधाओं की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं, खुली आंखों ने जीवन भर देखे बंद सपने। कवि कहते हैं कि जीवन भर खुली आंखों से स्वप्न देखने मात्र से उसे पूरा नहीं किया जा सकता है। गरीब और असहाय लोगों को ठगने वाले, फंसाने वाले लोग उनसे तरह तरह के वादे करके उन्हें झूठी आशाएं दिलाते रहते हैं। गरीब और असहाय लोगों के लिए उनके सपने सपने ही रह जाते हैं, वे कभी पूरे नहीं होते।
बच्चों, अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं, कटते तरु उजड़ा आशियाना रोए पखेरु। तरु मतलब वृक्ष, आशियाना मतलब घोंसला और पखेरु मतलब पंछी। कवि कहते हैं कि वृक्षों की लगातार कटाई के कारण जंगल नष्ट हो रहे हैं। मनुष्य अपने फायदे के लिए जंगलों को काटता है। इससे वनों में, जंगलों में रहने वाले जीव, प्राणी, पक्षी बेघर हो रहे हैं। पेड़ कट जाने से पेड़ों पर बने पक्षियों के घोंसले उजड़ गए हैं। पक्षी उनका घर उजड़ जाने से मारे मारे यहाँ वहाँ घूम रहे हैं, उड़ रहे हैं। पर्यावरण पर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। बच्चों, अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं, बच्चे पतंग माँ बाप थामे डोर छूते गगन। गगन मतलब आसमान। पतंग को आसमान में उड़ते हुए, उड़ाते हुए आपने भी देखा होगा, आपने भी पतंग आसमान में उड़ाई होगी, है ना? तो यहाँ पर कवि कहते हैं कि बच्चे पतंग की तरह होते हैं, जिनकी डोर उनके माता पिता के हाथों में होती है। अब आसमान में उड़ने वाले पतंग की डोर को हम संभाल कर न रखेंगे तो वो पतंग आसमान में लहराती हुई नज़र नहीं आएगी, वो धरती पर गिर जाएगी। उसी तरह माता पिता अपने बच्चों को सही मार्ग दिखाते हैं और गलत राह पर चलने से रोकते हैं। ये बच्चे प्रगति की राह पर आगे बढ़ते हुए आसमान की ऊंचाइयाँ छूते हैं, मतलब सफलता प्राप्त करते हैं। यहाँ पर कवि ने माता पिता के महत्व को दर्शाया है। बच्चों, अगली पंक्तियों की तरफ ध्यान दीजिए। तन माटी का फिर कैसा गुमान कद काठी का। तन मतलब शरीर, माटी का मतलब मिट्टी का, गुमान मतलब घमंड और कद काठी मतलब शारीरिक गठन, शरीर की रचना। कवि कहते हैं कि मनुष्य का शरीर तो नश्वर है, मतलब नष्ट होने वाला है। मनुष्य यह भूल जाता है कि यह शरीर मिट्टी का है और एक दिन यह मिट्टी में मिल जाएगा। कुछ लोग अपने शरीर और अपने शारीरिक बल का घमंड करते रहते हैं।
और वो इस बात को भूल जाते हैं कि शरीर एक न एक दिन नष्ट होने वाला है। मनुष्य को इस पर घमंड नहीं करना चाहिए। अपने शारीरिक बल पर, अपनी उपलब्धियों पर, अपनी कामयाबी पर घमंड नहीं करना चाहिए, ऐसा कवि कहते हैं। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं, उड़ा पखेरु देखता रह गया ठगासा तरु। कवि कहते हैं कि पेड़ की शोभा पंछियों से होती है। पेड़ से उन्हें छाया, फल, संरक्षण प्राप्त होता है। वे घोंसलों में सुरक्षित रहते हैं। जैसे ही उनके पर निकल आते हैं, वृक्ष के सूख जाने पर वे उसे छोड़कर उड़ जाते हैं। उसी प्रकार संसार की रीत भी है। स्वार्थी मनुष्य अपना स्वार्थ पूरा होने पर अपने सहयोगियों को छोड़कर चला जाता है, उनसे मुंह मोड़ लेता है और सहयोगी खुद को ठगासा महसूस करते हैं। यहाँ पर तरु शब्द का अर्थ है वृक्ष, पखेरु मतलब पक्षी और ठगासा मतलब धोखा खाया हुआ सा। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं, डाकिया चला बांटने सुख दुख भर के झोला। कवि कहते हैं कि डाकिए के झोले में तरह तरह के पत्र होते हैं। इनमें से कुछ खुशी के समाचार के होते हैं तो कुछ दुख के होते हैं। खुशी से भरे पत्र लोगों को प्रसन्न करते हैं और दुख भरे समाचार के पत्र से लोग दुखी होते हैं। मनुष्य के जीवन के सुख दुख अभिन्न अंग हैं। कवि ने डाकियों को सुख दुख बांटने वाला बताया है। डाकिया मतलब डाक बांटने वाला। बच्चों, अगली पंक्तियों की तरफ ध्यान दीजिए। मैया की आई वृद्धाश्रम से चिट्ठी, कैसे हो बेटा। कवि कहते हैं कि बच्चे के लिए माँ के दिल में हमेशा प्यार ही रहता है। बेटा माँ को स्वयं दूर वृद्धाश्रम में अकेले रहने के लिए छोड़ता है, लेकिन माँ का प्रेम उसके बेटे के लिए कभी कम नहीं होता। वह वृद्धाश्रम में रहकर भी अपने बेटे की कुशलता की दुआ मांगती है और वृद्धाश्रम से चिट्ठी भेजकर उसके बेटे के बारे में उसका कुशल क्षेम जानने के लिए बेचैन रहती है। बच्चों, अगली पंक्तियों में कवि ने कहा है, हो गई चोरी संस्कारों की तिजोरी लुट गया मैं। यहाँ पर तिजोरी शब्द का अर्थ है कि वह लोहे का बक्सा जिसमें बहुमूल्य कीमती सामान रखा जाता है। कवि कहते हैं कि मनुष्य की सबसे बड़ी संपत्ति उसके संस्कार होते हैं। आमतौर पर लोग धन दौलत के पीछे भागते रहते हैं, लेकिन वे ये नहीं जानते कि धन दौलत कम भी हो जाए तो कमाई जा सकती है, लेकिन एक बार संस्कार मिट जाए तो वह व्यक्ति संस्कारहीन बन जाता है। संस्कारों के खत्म हो जाने से मनुष्य की पहचान ही खत्म हो जाती है। संस्कारी व्यक्ति के संस्कार खत्म हो जाएँ तो उसे ऐसा लगता है जैसे उसका सब कुछ लुट गया हो। बच्चों, इस तरह कवि ने कम शब्दों द्वारा बहुत सी बड़ी समस्याओं पर प्रकाश डाला है। इस रचना से संबंधित दिया गया स्वाध्याय कार्य आपने हिंदी विषय की कॉपी में लिखना है। उपयोजित लेखन में दिए गए विषय पर निबंध भी लिखना है। उम्मीद करती हूँ कि आपने इस कविता की पंक्तियों के अर्थ को ध्यान से सुना और समझा है और साथ ही दिया गया कार्य आप सफलतापूर्वक पूर्ण करेंगे। धन्यवाद।